नमस्कार, capital tv uttar pradesh का खास शो किस्सा यूपी का देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। cm yogi adityanath ने कुछ दिन पहले बकरीद को लेकर साफ कहा था कि तय स्थान के अलावा कहीं और खासकर विवादित जगहों पर कुर्बानी नहीं होनी चाहिए। वहीं शरारती तत्वों से जीरो टॉलरेंस की नीति के साथ पेश आने के निर्देश दिए थे और आज नतीजा ये रहा कि सीएम योगी के डर से पूरे उत्तर प्रदेश में सन्नाटा पसरा रहा। यहां तक कि मौलाना खालिद रशीद फिरंगी महली के साथ-साथ कई जाने-माने मौलानाओं ने अपील करते हुए कहा कि लोग सड़कों की बजाय केवल ईदगाहों और मस्जिदों में ही नमाज पढ़ें। तो आज बकरीद पर बदलते यूपी के किस्से को लेकर ही चर्चा करेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है कैपिटल टीवी के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
कैसे सीएम योगी के एक्शन से, आदेश से बकरीद का पूरा किस्सा ही उत्तर प्रदेश में बदल गया?
देखिए, प्रशासन, प्रशासन ऐसी चीज है जिसके अगर सख्त होने पर आप उतारू हो जाए तो उसके बाद जितने भी असामाजिक अराजक तत्व हैं वो घर के अंदर कैद हो जाएंगे। कुछ ऐसे ही तस्वीर उत्तर प्रदेश में देखने को मिली, क्योंकि ये पिछले कई सालों से, अगर 2017 के बाद के इस दौर को छोड़ दें तो पिछले कई सालों से इनकी आदतें थी। ईद हो, बकरीद हो, मुहर्रम हो या फिर कोई ऐसे समय हो जबकि इनको बाहर निकलकर प्रदर्शन करने की जरूरत पड़ती है, या फिर जुमे की नमाज ही क्यों ना हो, इन लोगों ने इस पूरे पर्व त्योहार को शक्ति प्रदर्शन का जरिया बना दिया था। लेकिन अब स्थितियां बदल गई। समाज और सोसाइटी तो वही है, लेकिन प्रशासन बदल गया, सत्ता बदल गई और सत्ता के बदलते ही इन लोगों ने अपना चरित्र बदल लिया, क्योंकि चरित्र तो इनका ऐसे भी हिंसात्मक ही है, असामाजिक ही है। लेकिन अब योगी सरकार ने इस बकरीद के मौके पर क्या आदेश दिया था? कहा था कि आप कुर्बानी देते हो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सार्वजनिक जगहों का इस्तेमाल इसके लिए नहीं होगा। आप नमाज पढ़ते हो कोई बात नहीं है, लेकिन तय जगहों पर ही नमाज पढ़ो। और इसके लिए पुख्ता इंतजाम भी किया गया था, क्योंकि उत्तर प्रदेश में हमेशा ऐसे मौकों पर दंगा फैलाने की साजिश की जाती है और दंगा फैलाने की वो साजिश हमेशा से मुसलमानों के माध्यम से ही हुआ है।
जी, जी।
ऐसा नहीं है कि ये लोग शांतिपूर्वक कहीं बैठे हैं और हिंदुओं ने हंगामा कर दिया। इससे पहले ही, सबसे पहले जो सड़कों पर नमाज पढ़ना या नोएडा में ही पार्क में नमाज पढ़ने के ऊपर प्रतिबंध लगा था, तो उसमें भी इन लोगों को परेशानी हुई थी, उस समय हंगामा किया था। लेकिन इस बार की व्यवस्था क्या थी? इस बार योगी सरकार ने सारे मस्जिदों के आसपास भी, यानी मस्जिद में नमाज पढ़ने के बाद ये लोग बाहर निकलने के समय भी उत्पाद मचाते हैं और इसके प्रमाण हैं। इसके कई उदाहरण हैं जो नुपुर शर्मा के विवाद के समय जो उन्होंने टिप्पणी की, विवाद पैदा हुआ, हंगामा खड़ा हुआ। कानपुर में क्या हुआ? कानपुर में मस्जिद में नमाज पढ़ने के बाद निकलने के समय इन लोगों ने उपद्रव करना शुरू किया, आसपास के हिंदू मोहल्लों में घुस घुस कर पत्थरबाजी की। तो इसलिए पुख्ता तैयारी करना जरूरी था और इसके लिए इंतजाम किया गया था। दो दिन पहले ही यूपी सरकार के तरफ से, पुलिस के तरफ से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया गया था कि हमने क्या-क्या इंतजाम कर रखे हैं। सारे मस्जिदों के ऊपर निगरानी थी, उसमें आसमान से निगरानी करने के लिए ड्रोन का इस्तेमाल किया जा रहा था। हर जगह पर ड्रोन तैनात थे, जहां-जहां संभावना इस बात की थी कि कहीं भी यहां से निकलकर ये अल्लाह अकबर के नारे लगाएंगे और फिर उसके बाद विवाद पैदा करेंगे। अगर आपके आसपास हिंदू लोग रह रहे हैं और उसको प्रवोक करने की आप कोशिश करते हैं तो उधर से भी कुछ प्रोवोक्ड लोग हैं जो कि आपके खिलाफ आवाज उठा सकते हैं, बोल सकते हैं और फिर हंगामा खड़ा हो जाता है। उसके बाद पीएसी के 328 बटालियन को नियुक्त किया गया था हर उन इलाकों में जो मुसलमानों के इकट्ठे होने की जगह है, और पीएसी को इन लोगों के अंदर इसको लेके पहले से ही डर है, क्योंकि पीएसी उत्तर प्रदेश की वो पुलिस है जो हमेशा से डंडे की भाषा का इस्तेमाल करती रही है। हालांकि कुछ समय मायावती की सरकार रही, मुलायम सिंह की सरकार रही, अखिलेश यादव की सरकार रही, तो उसे दबा कर रख दिया गया। कांग्रेस के समय में भी कुछ समय तक खुली छूट मिली और उसके बाद दबा के रख दिया गया। वो पीएसी अब फिर से एक्टिव हो गई है। और उसके बाद जो केंद्रीय सुरक्षा बल है, केंद्रीय सुरक्षा बल का भी इस्तेमाल किया गया था। सात कंपनियां केंद्रीय सुरक्षा बल के हर जगह तैनात किए गए थे और आपात परिस्थितियों के लिए ये टीयर गैस, उसके बाद वाटर कैनन, ये सब के इस्तेमाल के लिए भी कुछ बटालियन नियुक्त किए गए थे एसडीआरएफ के। जैसे एनडीआरएफ होता है वैसे ही जो आपातकालीन व्यवस्थाओं के लिए स्टेट गवर्नमेंट की ट्रेंड फौज होती है जो एसडीआरएफ के अंदर आता है, उसकी तीन बटालियन भी नियुक्त कर दी गई थी। ये सारे इंतजाम किए गए थे। और इसके बाद जो चूंकि मुस्लिम मोहल्ले कई ऐसे हैं जहां पर गलियां इतनी छोटी है, पुलिस को अपनी गाड़ियों से जाना मुश्किल हो जाता है, वहां पर पेट्रोलिंग करने के लिए इन लोगों को गाड़ी से जाने के लिए सुविधाएं नहीं है। तो ये भी एक व्यवस्था की गई कि जहां-जहां मुस्लिम मोहल्ले में तंग गलियां हैं वहां बाइक से पेट्रोलिंग की जाए, वहां पर हर 10-15 मिनट पर एक बाइक गुजरनी चाहिए। 4800 ऐसे बाइक वाले पुलिसकर्मियों को नियुक्त किया गया था। और साथ ही 7,500 ट्रेनिंग में जो अभी हैं पुलिस अधिकारी, सब इंस्पेक्टर, एएसआई रैंक के जो अधिकारी हैं, उन लोगों को नियुक्त किया गया था। और इसके अलावा जो करीब करीब बीस हजार ऐसे वॉलेंटियर्स नियुक्त थे जो लाठी डंडे के साथ थे, जिनको किसी भी आपात परिस्थिति में इस्तेमाल किया जा सकता था। अब इतनी कड़ी व्यवस्था थी तो उसके बाद ये मौलानाओं को लगा कि अगर अब ऐसे समय में कुछ गड़बड़ करते हैं तो इसका मतलब है कि जो हम जनसंख्या बढ़ाने के लिए कोशिश कर रहे हैं कि डेमोग्राफी को चेंज किया जाए, वो डेमोग्राफी हमारी नीचे चले आएगी। क्योंकि इस बीच ऐसे भी उत्तर प्रदेश में जितने इनके संरक्षक थे, चाहे पॉलिटिकल पार्टी के नेता हों या फिर वो माफिया जो इन लोगों के लिए एक शील्ड का काम करता था, चाहे मुख्तार अंसारी हो, अतीक अहमद हो, ऐसे जितने भी क्षेत्रीय स्तर पर अलग-अलग क्षेत्रों में जो मुस्लिम माफिया थे, जो कन्वर्जन रैकेट भी चलाता था। अगर अतीक अहमद के गैंग को देखें तो उसमें कई ऐसे लड़के थे जो पहले हिंदू थे, इसके गैंग में शामिल हुआ और उसके बाद मुसलमान बन गया, जिसमें इसका सबसे करीबी जो अभी गुड्डू मुस्लिम की बात आती है वो भी हिंदू ही था। तो ये लोग जिस तरीके से अपने मोहल्ले में डेमोग्राफी चेंज करता था और वहां पर वर्चस्व पैदा करता था, उन लोगों को पहले ही ठिकाने लगा दिया गया है। तो इन लोगों के अंदर डर तो है और उसी डर का नतीजा है कि जिस फिरंगी महली की बात कर रहे हैं या फिर अलग-अलग मस्जिदों से मौलानाओं ने, मौलवियों ने ये हिदायत दे रखी थी कि आना है तो मस्जिद के अंदर आओ, शांतिपूर्वक आओ, ईदगाह में जाओ, मैदानों में जाओ, लेकिन वहां पर शांतिपूर्ण तरीके से नमाज अदा करो और सीधे बाहर चले जाओ।
लेकिन फिरंगी जैसे ऐसे कई मौलाना है या कुछ ऐसे जिहादी नेता हैं जो आए दिन भड़काऊ बयान देते हैं, लोगों को भड़काने की पूरी कोशिश करते हैं, पर अचानक से इनके सुर क्यों बदल गए? क्या वो दिखावटी बयान दे रहे हैं या yogi adityanath से बहुत ज्यादा डर गए हैं?
देखिए, इन लोगों ने खूब कोशिश की शुरुआती दौर में। अगर 2017 के बाद से 2022 तक देखेंगे या फिर 2022 के कुछ शुरुआती दौर में इन लोगों ने पूरी कोशिश की कि उत्तर प्रदेश में yogi adityanath के खिलाफ एक मुहिम चलाई जाए। यानी कि सबसे बड़ी विशेषता जो yogi adityanath की रही है और जिसके कारण दोबारा उनको ऐतिहासिक जीत मिली है, वो है लॉ एंड ऑर्डर की समस्या। जो पहले से लॉ एंड ऑर्डर की इतनी समस्या थी, अखिलेश यादव के समय भी हुआ था, और इसके बाद yogi adityanath ने जो कड़ाई से उत्तर प्रदेश के पुलिस को पूरी छूट दी, 100 से ज्यादा इनकाउंटर हुए हैं। और पूरे इनकाउंटर की बात करें, ये इनकाउंटर मतलब इस इनकाउंटर में मौत हुई है इतनी, और दस हजार के करीब इनकाउंटर हुए जिसमें घायल हुए हैं। इससे ऐसी स्थिति आई कि उत्तर प्रदेश में शांति हो गई।
और माफियाओं को, गुंडों को, जिहादियों को भी डर लगने लगा कि अगर हम पकड़े जाते हैं तो फिर मेरे घर पर बुलडोजर चलेगा, जो चलता रहा है। तो ये शुरू में तो ये कोशिश करते रहे कि इस छवि को खराब करें। उत्तर प्रदेश में अगर योगी को कमजोर करना है तो सबसे पहले उनकी छवि पर प्रहार करना पड़ेगा और ये बताना पड़ेगा कि योगी से उत्तर प्रदेश संभल नहीं रहा। यही बात उमेश पाल हत्याकांड के बाद की गई थी। चिल्ला चिल्ला कर विधानसभा के अंदर अखिलेश यादव ने कहा था, उत्तर प्रदेश में अब गुंडों की सरकार है, माफियाओं की सरकार है। लेकिन उसी के बाद से जैसे जैसे एक के बाद एक इनकाउंटर हुआ, असद मारा गया, उसके दो और शूटर मारे गए, तो सारा जब इनकाउंटर शुरू हुआ पुलिस का, तो लगने लगा कि ये तो खौफ पुलिस का है, इन माफियाओं का नहीं। तो इन लोगों ने पूरी कॉन्स्पिरेसी की कि कैसे भी छोटे-छोटे मुद्दे को बढ़ाओ, उसको आगे करो और मुसलमानों को इकट्ठा करके दंगे करवाओ ताकि लिस्ट में नाम आए। जिस तरीके से कि योगी की सरकार में उत्तर प्रदेश में 50 दंगे हुए, 80 दंगे हुए, तो ये अस्थिर करने की कोशिश की गई। लेकिन जब लगा कि ये अस्थिर करने की कोशिश जो है उसके कारण इन जिहादियों को, मुसलमानों को, मौलानाओं को दिक्कत हो रही है, ये जेल के अंदर डाले जा रहे हैं। और अब डर ऐसा हो गया कि इन लोगों के कहने पर भी बाहर में लोग नहीं आ रहे हैं, इकट्ठा नहीं हो रहे।
लेकिन आज के संदेश को तो विपक्ष अब अच्छे से समझ गया होगा, क्योंकि कई जगहों से ऐसी खबरें आई कि कुर्बानी के बकरे को लेकर काफी ज्यादा बखेड़ा खड़ा हुआ, लेकिन उत्तर प्रदेश एक ऐसा राज्य रहा जहां पे शांति से, सन्नाटा से बकरीद मनाई गई।
देखिए, ये तो मनाया जाना ही था, क्योंकि इससे पहले भी जुमे की नमाज पर जब हंगामा शुरू हुआ था तो उस समय भी उत्तर प्रदेश में पहली शुरुआत हुई हंगामा करने की और यही अंत भी हो गया। धीरे धीरे ये माहौल ऐसा हो गया कि अब इन लोगों को एक भी योगी सरकार के खिलाफ एक भी कदम उठाने से डर लगने लगा है और इसी का नतीजा है कि लॉ एंड ऑर्डर के सिचुएशन बेहतर हुए हैं, पुलिस की तैनाती हुई और मस्जिदों पर निगरानी जरूरी है। मस्जिदों में जिस तरीके से तकरीर होते हैं और उस तकरीर में जो ये मौलाना है वो जैसे भड़काता है युवाओं को, वो जो कि जाहिल टाइप के युवा हैं जिनके दिमाग में सिर्फ कट्टरता भरी हुई है, वो भड़क के बाहर निकलते हैं और फिर पत्थरबाजी करना शुरू करते हैं। लेकिन इनको पता नहीं कि वहां सीसीटीवी कैमरे लगे हैं, इनके पोस्टर जारी होंगे और पोस्टर जारी होने के बाद घर भी खाली होगा, कुर्क होगा, बुलडोजर चलेगा। जब ये कार्रवाई हुई तो आज स्थिति ये है कि ईद के मौके पर सड़कों पर सन्नाटा पसरा रहा, मस्जिद के बाहर आवाज नहीं आ रही थी। आप अंदर जाओ, शांतिपूर्ण तरीके से नमाज अदा करो और उसके बाद बाहर निकल के सीधे घर पे जाओ, बीच में कोई हो हल्ला नहीं होना चाहिए। और यही आधार है कि यूपी में आज शांतिपूर्ण तरीके से ईद मनाया गया।
जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो कई जगह कुर्बानी के बकरे पर बखेड़ा खड़ा हो गया, तो वहीं यूपी में कुर्बानी को लेकर योगी सरकार का एक्शन नजर आया, सीएम योगी का खौफ नजर आया। योगी ने पहले ही फरमान जारी कर कहा था कि बकरीद पर क्या-क्या करना है, क्या नहीं करना है, और नतीजा ये रहा कि आज उत्तर प्रदेश के चप्पे चप्पे में योगी के फरमान का पालन हुआ, जिहादियों में खौफ नजर आया। इस पर आप अपनी राय कमेंट करके जरूर लिखें। देखते रहिए capital TV uttar pradesh. नमस्कार।